hare rama hare krishna 1971 की भारतीय संगीतमय ड्रामा फिल्म है, जिसका निर्देशन देव आनंद ने किया है, जिसमें उन्होंने खुद मुमताज और जीनत अमान ने अभिनय किया है। ये फिल्म हिट रही और जीनत अमान के लिए स्टार बनाने का माध्यम, जिन्होंने एक पश्चिमी हिप्पी की भूमिका निभाई और फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का पुरस्कार जीता और साथ ही सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए बीएफजे पुरस्कार भी जीता। 1970 के दशक में अंतर्राष्ट्रीय हरे कृष्ण आंदोलन के उदय की पृष्ठभूमि में मॉन्ट्रियल स्थित एक जायसवाल परिवार है, जिसमें मां, पिता, बेटा प्रशांत और बेटी जसबीर शामिल हैं। मतभेदों के कारण मिस्टर और मिसेज जायसवाल अलग हो गए, जिससे जसबीर अपने पिता के पास और प्रशांत अपनी मां के पास रह गया। आखिरकार प्रशांत और उसकी मां मॉन्ट्रियल में पिता और बेटी को छोड़कर भारत की यात्रा करते हैं। श्री जायसवाल पुनर्विवाह करते हैं और अपनी नई पत्नी को अपने घर में रहने के लिए लाते हैं। जसबीर को उसकी नानी ने बताया कि उसकी मां और भाई मर चुके हैं। भारत वापस आकर प्रशांत को एक बोर्डिंग स्कूल में भेज दिया जाता है और उसके पिता ये सुनिश्चित करते हैं कि प्रशांत का कोई भी पत्र जसबीर तक न पहुंचे, ताकि उसके लिए भावनात्मक आघात से उबरना आसान हो सके। जसबीर अपनी लापरवाह सौतेली मां और अज्ञानी पिता से परेशान है, जो अपने व्यवसाय में गहराई से डूबा हुआ है। सालों बाद प्रशांत बड़ा होकर पायलट बन गया है। उसे अपने पिता से एक पत्र मिला है कि जसबीर, जिसने विद्रोह कर घर छोड़ दिया था, अब हिप्पियों के एक समूह के साथ काठमांडू, नेपाल में है। प्रशांत ने अपनी बहन को ढूंढने का फैसला किया और उम्मीद है कि वह उसे परिवार में वापस ले आएगी। जब प्रशांत काठमांडू में उतरता है तो उसे जसबीर नहीं मिलती, बल्कि जैनिस मिलती है, जो वास्तव में एक नए नाम वाली उसकी बहन है।